अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज की वीडियो में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ट्रिक शेयर करने जा रही हूँ मैं आपके साथ। कई दफ़ा हमारे कपड़े अचानक से फट जाते हैं और हमें इमरजेंसी उन कपड़ों को पहनना भी होता है, तो हमारे पास आ, कई दफ़ा सिलाई मशीन अवेलेबल नहीं होती या कपड़े के हम रंग धागा नहीं होता जिसके साथ हम उसकी मरम्मत कर सकें, या इस तरह टेढ़ा सा कट लगा होता है जिसको कवर करना हमारे बस की बात नहीं होती, यानी ये प्रोफेशनल ही कर सकते हैं। तो मैं आज आपके साथ छोटा सा ट्रिक शेयर कर कर रही हूँ कि किस तरह आप इन कपड़ों को एमरजेंसी पहनने के काबिल बना सकते हैं बग़ैर सिलाई मशीन, बग़ैर सुई धागा यूज़ किए हुए। हम एक ट्रिक अप्लाई करेंगे। ये जेंट्स की भी शर्ट इसी तरह है, अचानक उठते हुए कई दफ़ा शर्ट नीचे फंस जाती है और ये साइड से इस तरह से फट जाती है, इसको मरम्मत करना पड़ता है। हमने चूँकि पहने होते हैं कपड़े और कहीं एमरजेंसी कई दफ़ा यूनिफॉर्म वगैरह ये ऐसी चीज़ होती है जो हमें फ़ौरन ही पहननी होती है, रिपेयरिंग का टाइम नहीं होता। तो हमें एक इस्त्री चाहिए होगी। हमने इसको प्री हीट के लिए लगा दिया है। ये एक मिनट हमने इसको पहले गर्म कर लेना है। गर्म इस्त्री चाहिए होगी और साथ में इस तरह से ये पेपर बुकरम है, ये हर जनरल स्टोर पे अवेलेबल होता है। सिलाई के का सामान जहाँ पे होता है वहाँ से भी मिल जाता है, लेकिन जनरल स्टोर पे भी ये इजीली अवेलेबल होता है। इसकी एक साइड इस तरह से शाइनी होती है जिस पे गम लगी होती है। ये चमकदार सतह जो है ये हमने फटे हुए कपड़े के साथ अटैच करनी है। ये देखिए, ये आप हर वक्त मंगवा के घर में रखें, ये बहुत ही यूज़फुल है। मैं इसके और भी यूजेज़ आपके साथ इंशाल्लाह से नेक्स्ट किसी वीडियो में शेयर करूँगी। तो हमने इसको जितना हमें रिक्वायर है, फटा हुआ कपड़ा है, उससे थोड़ा सा ज़्यादा हमने इसको काट लेना है। ये देखिए अब इतना बड़ा काट है, तो या तो आप इसके ऊपर रख के निशान लगा लें या फिर आप वैसे ही अगर आपको थोड़ा सा इसका नॉलेज है तो आप अंदाजे से भी इस तरह से कट लगा सकते हैं। ये एक स्क्वायर पीस मैं इस तरह से काट रही हूँ। जितना कट है उससे आपने एक एक इंच ज़्यादा ये काटना है बुकरम। पहले इसको रफली काट लें और फिर इसकी सारी साइडें एक जैसी करके इसको नीट कर लेंगे हम। अब ये देखिए जो एक्स्ट्रा धागे हैं सबसे पहले हम वो कट करेंगे ताकि ये फील ना हो। हम इसको इतनी अच्छी तरह से बाइंड कर लेंगे कि ये बिल्कुल पता नहीं चलेगा। इसको हल्का सा इस्त्री भी कर लेंगे ताकि ये अच्छी तरह से अपनी जगह पे बैठ जाए। अब जो इसकी शाइनी सरफेस है, जिस सतह पे गम लगी हुई है, चमकदार सतह है, वो हम फटे हुए कपड़े के साथ इस तरह से रख देंगे नीचे। ये देखिए यहाँ सेट करने में अगर एक से दो मिनट आपके लग जाते हैं तो आपने अच्छी तरह से सेट कर लेना है ताकि ये जो बुकरम है इसके ऊपर कपड़ा फटा हुआ हिस्सा जो है वो अच्छी तरह से रख हो जाए, एडजस्ट हो जाए। अब जो इस्त्री हमने गर्म की है वो इसके ऊपर हमने तकरीबन चालीस से पैंतालीस सेकंड तक इस तरह से रखनी है, हल्का हल्का हिलाते हुए ताकि कपड़ा जल ही ना जाए। ये देखिए इस तरह चालीस से पैंतालीस या पचास सेकंड में ये बहुत ही अच्छी तरह से ये इसके साथ बाइंड हो जाएगा।
अब आप देख सकते हैं कि कोई ऐसा जगह फील नहीं हो रही जहाँ पे कट लगा हो। ये मैं आपको दिखाती हूँ। ये बहुत ही अच्छी तरह से बाइंड हो गया है। अब आप इस कपड़े को वॉश भी करेंगे तो दो तीन वॉश तक तो ये जो बुकरम है ये इसके साथ से नहीं उतरेगा। ये शर्ट आपकी पहनने के काबिल है। इसी तरह से आपने कट के हिसाब से बुकरम काटना है। ये जो जेंट की शर्ट है इसके लिए किस तरह से कटिंग करनी है ये भी मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए, चूँकि ये साइड पे कट लगा है तो हमें स्क्वेयर पीस नहीं चाहिए, एक लंबा पीस हम इससे थोड़ा सा बड़ा रख के काटेंगे इस तरह से, और लंबाई भी इसकी कम रखेंगे। ये देखिए, अब इसको भी बिल्कुल उसी तरह से नीचे रख लेंगे जिस तरह से हमने पहले रखा था, और इसके ऊपर ये कपड़ा अच्छी तरह से सेट कर देंगे। अगर कोई धागा वगैरह आपको नज़र आए तो उसको सीज़र के साथ काट दें। धागा काटना बहुत ज़रूरी है, वरना वो ऊपर से रफ़ सरफेस फील होगी। ये अब इसी तरह से हम रखेंगे और फिर इसके ऊपर 40 से 45 सेकंड तक गरम इस्त्री जो है वो थोड़ी थोड़ी देर तक इस तरह से हिलाते रहेंगे। ये मैं आपको दिखाती हूँ ये कितनी अच्छी तरह से बाइंड हुआ है। ये देखें, ज़बरदस्त मरम्मत हो गई है कपड़े की। अब ये शर्ट भी पहनने के काबिल है, जिस तरह मर्ज़ी इसको पहने। उम्मीद है आज की दोनों ट्रिक्स आपको बहुत पसंद आई होंगी। इनको अवेल करके देखिएगा, यकीनन बहुत फ़ायदा होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें। अल्लाह हाफ़िज़।